हेलो एवरीवन, एक न्यू और बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो में आप सभी का स्वागत है। Foot corn एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है और approx 50% of people in India are having this problem. अगर आप what is corn, किस वजह से कॉर्न होता है और इसका बेस्ट सॉल्यूशन क्या है जानना चाहते हैं तो ये वीडियो एंड तक जरूर देखिए। मेरा नाम है Pankaj, welcome to my channel live alive. सबसे पहले हमें यह समझना जरूरी है कि कॉर्न होता क्या है। कॉर्न मतलब स्किन की एक थिक लेयर डेवलप होना। जब एक ही सेम जगह पर कंटिन्यूअसली बार बार फ्रिक्शन या प्रेशर पड़ता है तो स्किन ऑटोमेटिकली प्रोटेक्शन करने के लिए वहां पर एक स्किन की थिक लेयर जनरेट करती है। इसी को हम कॉर्न बोलते हैं। कॉर्न डेवलप होने के रीजंस क्या हैं ये भी जानना बहुत ज़रूरी है। कॉर्न डेवलप होने के मेन रीजंस हैं जैसे बिना सॉक्स के शूज़ पहनना, नैरो आगे से जो नैरो होते हैं ना वो वाले शूज़ पहनने से भी कॉर्न होता है, जिसकी वजह से टोज को स्पेस नहीं मिलता पूरा खुलने के लिए। फिर प्रॉपर शेप के शूज़ ना पहनना, टाइट शूज़ पहनना, बेयर फुटेड चलना, और अगर आपको कॉर्न पेन करता है तो चलना भी बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इसका सल्यूशन क्या है? इसका सल्यूशन बताने से पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूं कि किस रीज़न की वजह से मैं ये वीडियो बना रहा हूं। आप देख सकते हैं मेरे पाँव पर बैंडेज है। मुझे भी कॉर्न हुआ था और 2 से 3 महीने से मुझे ये कॉर्न बहुत ही प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा था। मैंने बहुत सारी होम रेमेडीज़ ट्राई करी। मैंने मस्टर्ड ऑयल प्लस सॉल्ट इस पर अप्लाई किया, मैंने फोम वाटर में इस पाँव को डाल कर रखा ताकि जो कॉर्न है वो सॉफ्ट हो, मैंने लेमन का यूज़ रिपीटेडली किया। इसके अलावा मैंने बहुत सारी कॉर्न कैप्स का भी यूज़ किया, लेकिन मुझे रिजल्ट्स नहीं मिले। और लास्ट ऑप्शन मेरे पास बचा था कि मैं इसको ऑपरेट करवाऊँ। मैंने ऑपरेट करवाया और कॉर्न निकलवाया। आज मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, 12 से 13 दिन हो चुके हैं मुझे ऑपरेट करवाए हुए और अभी भी 2 से 3 दिन लगेंगे, उसके बाद स्टिचेस खुलेंगे। जी हाँ, मुझे स्टिचेस भी आए थे, स्टिचेस खुलेंगे, उसके बाद भी 15 दिन लगेंगे हील होने में, और फिर भी कोई गारंटी नहीं है कि कॉर्न वापस नहीं होंगे। देखिए, जो इसका बेस्ट सॉल्यूशन है वो तो मैं नहीं कर पाया, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप ऐसा ना करें, आप इसका बेस्ट सॉल्यूशन करें, इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। अब मैंने पूरा यूट्यूब, पूरा इंटरनेट सर्च कर दिया, लेकिन मेरी इस, मुझे इसकी नेचुरल रेमेडी नहीं मिली। फिर जब लोगों ने बैंडेज देखी तो लोग मेरे पास आए, उन्होंने मुझे ये नेचुरल रेमेडी बताई। उन्होंने बताया आक प्लांट, आक प्लांट जिसको हम मदार भी बोलते हैं और जिसको क्राउन फ्लावर भी बोलते हैं, इसके अंदर एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ होती हैं और इसका जूस बहुत ही पॉइजनस होता है, तो बहुत ध्यान से लगाना होता है और आँख, आइस पे तो बिल्कुल नहीं लगना चाहिए, नहीं तो इंस्टेंट ब्लाइंडनेस हो सकती है। आपको करना क्या है, आक प्लांट लीजिए, इसको कट करिए, इसका मिल्क एक्सट्रैक्ट करिए और मिल्क एक्सट्रैक्ट करते ही इमीडिएटली आपको कॉर्न पर लगाना है। 4 से 5 ड्रॉप लगाइए और आप रात को लगाकर सो जाइए। और एक तरीका और है, आप एक वन फोर्थ स्पून कैस्टर ऑयल लीजिए, उसके अंदर दस ड्रॉप्स जो आपने मिल्क एक्सट्रैक्ट किया आग प्लांट से मिक्स करिए, पेस्ट बनाइए, आप कॉर्न पर लगाइए, उसके बाद बैंडेज बांधकर आप सो जाइए। ये आपको एटलीस्ट एक हफ्ता करना है या जब तक आपको इफेक्टिव रिजल्ट्स नहीं मिलते तब तक आपको ये करना है। ऑपरेशंस करवाने से तो बहुत बहुत अच्छा है कि आप नेचुरल रेमेडी से ही आपकी कॉर्न की प्रॉब्लम ठीक हो जाए। और जिन लोगों ने मुझे आग प्लांट के बारे में बताया उन्होंने रिव्यूज़ भी दिए कि अगर आप आग प्लांट की ट्रीटमेंट से अगर आपके कॉर्न ठीक होते हैं तो ये कॉर्न वापस भी आपको नहीं होंगे। और ये वीडियो बनाने के पीछे मेरा एक ही मोटिव है कि जो मैं पेन सफ़र कर रहा हूँ वो पेन आप सफ़र ना करें। आप ये आग प्लांट की रेमेडी एक बार ट्राई तो करिए, हो सकता है आपको बहुत इफेक्टिव रिजल्ट्स मिले। और अगर आप ये आग प्लांट की रेमेडी ट्राई करते हैं, आपको इफेक्टिव रिजल्ट्स मिलते हैं, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि हाँ आपकी कॉर्न की प्रॉब्लम सही हो गई। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो इतना ही रखते हैं। आई होप ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल होगा। तो लाइक करिए, शेयर करिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल के सपोर्ट के लिए सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन को भी ज़रूर टैप करिए to stay updated. So friends, live a life, take very good care of yourself, eat healthy, stay healthy. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Until then, bye and thanks for watching.